संजय गांधी अस्पताल की चौथी मंजिल से कूधी महिला हुई दर्दनाक मौत पतिका इलाज कराने सतना से रिवा आई थी महिला गटना के बाद अस्पताल परिसर में मचा हर कम आपको बता दे कि रविवार की देर राज संजय गांधी अस्पताल की चोथी मंदिल से नीचे कूथ कर एक महिला ने अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली घटना के बाद अस्पताल परिसर में हरकंप मज गया इस दोरान आसपास मौजूद लोग दोड़ कर जो महिला के पास पहुँचे तब तक महिला की माउथ हो चुकी थी अस्पताल प्रबंदम ने तक्काल घटना की सुथना पुलिस को दी मौके पर पहुँची पुलिस की टीम ने पंचनामा कारिवाई कर महिला के शव को पोश्माटम के लिए मर्चुरी में रखवा दिया गया है और घटना की जाच में जुटी हुँच आपको बता दे कि र महिला सत्माजिले से पती का इलाज कराने रिवाई है बताया जा रहा है कि महिला के गिरने से जोर की आवाज बाहराई जिससे सोर सुनकर लोग बाद दोड़े वहीं घटना के बाद अस्पताल में अफरा तफरी मज गई सिक्योर्टी गाट के द्वारा तुरन महिया पुल में जुट गई है बताया जा रहा है कि मृतक महिला सीमा चोधी दोदिनपूर सत्ना जिले के मादोगर से पती कोशल चोधरी का इलाज कराने रिवाई थी संजय गानी अस्पताल में हाइट्रोसिल के आपरेशन के बाद पती अस्पताल के चोथी मंजिल में इस्थित एक व पुलिस के टीम ने पंचनामा कारवाही कर शव को पोश्ट माटम के लिए रखवा दिया और घटना की जांत में जुट गई है आए सुनते हैं मृतका के परिजन सहित एडिशनल एस्पी अनिल सोनकर से प्राप जानकारी के अंच सब्सक्राइब कर लिए क्या मालूब कैसे क्या कर लिए रात की घटना है एक महिला जो है एस्जीमस एस्पीतल से च्छ स्पूट करके सुसाइट करने की जानकारी प्राप दूए इसका इसका जो है सो एम के लिए रखवाया गया था और ये महिला सतना से आई थी इसके पती का आपरेशन हो रहा था अभी मर्ग कायम करके इसके जाच की जा रही है अभी ये जाच का विशा है जाच करने के बाद पता चलेगा कि किन कारणों से उन्होंने जो है बिल्डिंग से कूद कर अपनी आत्मत्या अपने को जो है च्छती पहुचाई है इस संबंद में हम जाच कर रहे हैं